हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel newswithis में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी की ऑनलाइन परीक्षाओं के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कौन सी यूनिवर्सिटी से न्यूज़ है इस बारे में जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक बार गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कॉलेज UNIVERSITY EXAM से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, आज की जो न्यूज़ है ये डीयू यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से, और इस न्यूज़ को आज दिनांक 15 जुलाई 2020 को दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में प्रकाशित किया गया। आप इसे ऑफिशियली रीड कर सकते हैं। इसके साथ ही अदर स्टेट्स में भी इस न्यूज़ को प्रमुखता से प्रकाशित किया गया। आपको सभी न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ जो है वो देखने के लिए मिल जाएगी। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं डीयू में 10 अगस्त से ओपन बुक परीक्षा। जी हाँ दोस्तों, पहले डीयू की जो ओपन बुक एग्ज़ाम थे वो 10 जुलाई से स्टार्ट होने वाले थे, लेकिन उसके बाद यहाँ पर यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने जब अपनी गाइडलाइंस को जारी किया, उसके बाद यहाँ पर डीयू ने अपने जो ओपन बुक एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन्ड कर दिया और अब डीयू के जो ओबीई यानी कि ओपन बुक एग्ज़ाम जो है वो 10 अगस्त से स्टार्ट होने वाले हैं। क्या आप पूरी न्यूज़ चलिए जानते हैं यहाँ पर विस्तार से। यदि आप डीयू के स्टूडेंट्स हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए ताकि अदर स्टूडेंट्स को भी इस बारे में जानकारी मिल सके। दिल्ली विश्वविद्यालय में स्नातक पाठ्यक्रमों के अंतिम वर्ष के छात्रों के लिए ऑनलाइन ओपन बुक परीक्षा 10 अगस्त से 31 अगस्त तक चलेगी। उच्च न्यायालय के निर्देश के बाद मंगलवार को डीयू ने ये निर्णय लिया है। पहले 17 बताई थी तारीख। इससे पहले डीयू ने सोमवार को हल्फनामा दाखिल कर उच्च न्यायालय को बताया था कि 17 अगस्त से ऑनलाइन ओपन बुक परीक्षा शुरू होगी और 8 सितंबर को ख़त्म होगी। इसलिए बदलाव जस्टिस हिमा कोहली और एस प्रसाद की पीठ ने डीयू को जल्द परीक्षा कराने का सुझाव देते हुए परीक्षा कार्यक्रम दोबारा से तय करने का निर्देश दिया। पीठ ने कहा कि अंतिम वर्ष के छात्रों को भारत या विदेश में अन्य पाठ्यक्रमों में दाखिला लेने के लिए उनका परीक्षा में उत्तीर्ण होना जरूरी है। ऐसे में उनके करियर की संभावनाओं को ध्यान में रखकर परीक्षा का कार्यक्रम तय किया जाना चाहिए। इसके बाद डीयू ने परीक्षा कार्यक्रम में बदलाव कर दिया और अब डीयू के जो ओपन बुक एग्ज़ाम है वो आपके 10 अगस्त से स्टार्ट होने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। इसी तरह से जुड़ी और भी लेटेस्ट न्यूज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.